So hello everyone, welcome to JCC English. तो देखिए लेंचो वाले चैप्टर का ये दूसरा पार्ट है जिसका नाम है a letter to god, ठीक है, जिसमें आपको पहले बताया गया था कि यहाँ तक पढ़ा, पढ़ा दिया गया था he was nothing less than a letter to God, मतलब जो लेंचो ने, जो लेंचो ने पत्र लिखा था वह केवल जो है भगवान के नाम एक पत्र था, इसके अलावा कुछ भी नहीं था, ठीक है। तो अब इसके आगे हम देखते हैं कि लेंचो ने क्या लिखा उस पत्र में। तो देखिए कह रहा कि God he wrote, if you don't help me my family and I will go hungry this year. I need a hundred pesos in order to sow my field again and to live until the crop comes before the hail storm. तो देखिए लेंचो ने कहा, ही रोट, उसने लिखा पत्र में, उसने लिखा कि गॉड भगवान, if you don't help me, यदि आप मेरी सहायता नहीं करते हैं, कामा में होता है तो, यदि आप मेरी सहायता नहीं करते हैं तो माय फैमिली एंड आई, मतलब मैं और मेरा परिवार, विल गो हंग्री, भूखे रह जाएँगे, दिस ईयर मतलब इस साल। तो उसने लिखा कि भगवान यदि आपने मेरी सहायता नहीं की तो मैं और मेरा परिवार इस साल भूखे रह जाएँगे। और क्या लिखा, आई नीड ए हंड्रेड पीसोज, मुझे सौ पीसोज की ज़रूरत है। तो पीसोज वहाँ की करेंसी है, ठीक है, currency of several Latin American countries. देखिए यहाँ पे दिया है कई सारी जो अमेरिकन लैटिन, अ, हैं, ठीक है, शहर हैं, देश हैं, जो लैटिन देश हैं, ठीक है, वहाँ की करेंसी है पीसोज, ठीक है। तो कह रहा कि मुझे सौ पीसोज की ज़रूरत है, in order to sow, sow मतलब बोने के लिए, माय फील्ड मेरे खेतों को, अगेन में दोबारा से, मुझे अपने खेतों को दोबारा से बोने के लिए सौ पीसोज की आवश्यकता है। एंड टू लिव और जीवित रहने के लिए, अनटिल मतलब जब तक कि द क्रॉप कम्स, जब तक कि फसल वापस नहीं आ जाते हैं या जब तक फसल दोबारा नहीं आ जाते हैं तब तक जीवित रहने के लिए और दोबारा से खेतों को बोने के लिए मुझे हंड्रेड पीसोज की ज़रूरत है, ठीक है। फिर आगे लिखा कि बिकॉज द हेल स्टॉर्म, यहाँ देखिए डैश दिया गया है, मतलब उसने और भी कुछ लिखा होगा, क्योंकि जो हेल स्टॉर्म थे, जो ओले थे, उन्होंने क्या किया होगा ये आगे लेंचो ने मेंशन किया होगा, जो आपके बुक में यहाँ नहीं दिया गया, ठीक है। तो आगे देखते हैं, करा he wrote to the God, to God on the envelope. Envelope मतलब होता है कि लिफाफा, ठीक है। तो लिफाफे पर उसने लिखा टू गॉड, मतलब उसने लिखा कि टू गॉड। जैसे हम किसी को पत्र भेजते हैं तो ऊपर लिखते हैं टू और टू के बाद लिखते हैं जिसके एड्रेस, ठीक है। जैसे हम एप्लीकेशन लिखते हैं प्रिंसिपल के पास तो टू द प्रिंसिपल, To the principal. Similarly उसी प्रकार से हम to the God, to God मतलब भगवान को, ठीक है, टू के बाद जो हम एड्रेस लिखते हैं, ठीक है। तो उसने कहा to God on the envelope मतलब लिफाफे पे लिखा to God, put the letter inside और पत्र को उस लिफाफे के अंदर रखा। एंड स्टिल ट्रबल्ड और अभी भी परेशान, वेंट टू टाउन शहर गया, अभी भी वह चिंतित था या परेशान चिंतित वह शहर गया। At the post office, post office पर ही placed a stamp on the letter, उसने पत्र पे एक स्टैंप लगाया, मोहर लगाया, मतलब एक टिकट आती है, ठीक है, जिसको वह इस लेटर पे लगाया। And dropped it into the mail box और उस पत्र को वह मेल बॉक्स में डाल दिया, ठीक है, क्लियर है। आगे देखते हैं। One of the employees who was a postman and also help at the post office went to his boss laughing heartily and showed him the letter to God. One means एक, ऑफ द एम्प्लॉइज मतलब कर्मचारियों में से एक, कर्मचारियों में से एक, who was a postman जो एक पोस्टमैन था, डाकिया था, and also help the at the post office और पोस्ट ऑफिस में सहायता भी करता था, ठीक है, क्लियर है। देखिए कि कर्मचारियों में से एक जो एक पोस्टमैन था, डाकिया था और पोस्ट ऑफिस में सहायता भी करता था, वेंट टू हिज बॉस वह अपने मालिक के पास गया, लाफिंग हार्टली मतलब खुले दिल से हंसते हुए, एंड शोड हिम उसे दिखाया, द लेटर टू गॉड भगवान के नाम का पत्र। क्लियर है। देखिए फिर से, कर्मचारियों में से एक जो एक डाकिया था और पोस्ट ऑफिस में सहायता भी करता था, वेंट टू हिज बॉस अपने बॉस के पास गया, लाफिंग हार्टली खुले दिल से हंसते हुए, और showed him the letter to God उसे भगवान के नाम का पत्र दिखाया। चलिए, never in his career as a postman he had known that address. Never means कभी नहीं, इन हिज कैरियर मतलब अपने जीवन में, अपने व्यवसायिक जीवन में, एज ए पोस्टमैन मतलब डाकिए के रूप में अपने व्यवसायिक जीवन में उसने कभी नहीं, हैड नन मतलब उसे पता था या जाना था, दैट एड्रेस मतलब वह पता, मतलब अपने पोस्टमैन एज ए पोस्टमैन के रूप में अपने व्यवसायिक जीवन में उसने कभी यह एड्रेस नहीं जाना था, मतलब उसे यह एड्रेस कभी पता नहीं था कि ऐसा भी एड्रेस है जहां हमें उसे पहुंचाना है। Clear. The postmaster a fat amiable, ठीक है, देखिए एमिएबल मतलब होता है कि फ्रेंडली एंड प्लीजेंट, मतलब मित्रवत व्यवहार करने वाला या खुश मिजाज व्यक्ति, ठीक है। चलिए देखते हैं आगे, आगे क्या था, the postmaster a fat and amiable fellow, मतलब जो पोस्ट मास्टर एक मोटा और मिलनसार व्यक्ति था, ठीक है, मोटा और मिलनसार। आल्सो ब्रोक आउट लाफिंग, वह अभी खूब जोर से हंस पड़ा, ब्रोक आउट लाफिंग मतलब बहुत ज़ोर से हंस पड़ा। But almost immediately turned he immediately he turned serious, लेकिन अचानक से, प्रायः अचानक से वह सीरियस हो गया, मतलब गंभीर हो गया। And tapping the letter on his desk commented, और टैपिंग मतलब थपथपाते हुए, द लेटर पत्र को, ऑन हिज डेस्क अपने डेस्क पे लेटर को पीटते हुए, कमेंटेड किया मतलब टिप्पणी किया। क्या टिप्पणी किया? What faith, I wish I had the faith of the man who wrote this letter. तो जो पोस्ट मास्टर है उसने कमेंट किया कि व्हाट फेथ मतलब कितना विश्वास है, मतलब उस कितना विश्वास, आई विश मेरी इच्छा है या काश, I had the faith of the man मेरे पास भी उस आदमी के तरह विश्वास होता, हु रोट दिस लेटर जिसने इस पत्र को लिखा है। मतलब जो पोस्ट मास्टर है उसे बहुत ही गंभीर हुआ, वह बहुत ही आश्चर्य हुआ और उसने आश्चर्य किया कि कितना बड़ा विश्वास है, और वह उम्मीद किया कि काश मेरा भी उस आदमी की तरह विश्वास होता जिसने इस पत्र को लिखा है। Starting up a correspondence with God, starting up मतलब जिसने शुरू किया है, अ करस्पॉन्डेंस मतलब पत्र व्यवहार, विथ गॉड भगवान से, जिसने भगवान के साथ जो है पत्र व्यवहार शुरू किया है, ऐसे उस आदमी की तरह जिसने इस पत्र को लिखा है, काश मेरा भी विश्वास होता, ऐसा उसने कमेंट किया। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। So in order to not to shake the writer's faith in God, the postmaster came up with an idea, answer the letter. ठीक है, सो इसलिए इन ऑर्डर मतलब के लिए, नॉट टू शेक मतलब डगमाने के लिए, द राइटर्स फेथ मतलब राइटर का विश्वास, इन गॉड यानी भगवान में। देखिए भगवान में लेखक के या लेंचो के विश्वास को न डगमगाने के लिए, मतलब उसके विश्वास को बनाए रखने के लिए, ताकि उसका विश्वास न डगमगाए, the postmaster came up with idea, postmaster के दिमाग में एक विचार आया। ठीक है, ठीक है, इसलिए भगवान में लेखक के विश्वास को बनाए रखने के लिए या न डगमगाए, इसलिए पोस्टमास्टर के दिमाग में एक विचार आया कि आंसर द लेटर, कि इस पत्र का उत्तर दिया जाए। मतलब जो पोस्टमास्टर है उसने उस लेंचो के विश्वास को भगवान में बनाए रखने के लिए एक विचार आया कि इस पत्र का उत्तर दे दिया जाए। ठीक, क्लियर, आगे देखते हैं। But when he opened it, लेकिन जब उसने इस पत्र को ओपन किया, खोला, it was evident that to answer it he needed something more than goodwill ink and paper. Clear, देखिए देखिए, but when he opened it, जब लेकिन उसने उसे खोला, इट वाज एविडेंट, तो यह स्पष्ट हो गया था, दैट की टू आंसर इट, कि उसका उत्तर देने के लिए ही नीडेड समथिंग, उसे कुछ चीज़ों की आवश्यकता थी, मोर देन अधिक जो है, गुडविल मतलब सद्भावना, इंक और पेपर मतलब स्याही और पेपर और सद्भावना से कहीं ज़्यादा कुछ और चीज़ की ज़रूरत थी। फिर से देखिए, but when he opened it, लेकिन जब उसने इसे खोला, इट वाज एविडेंट, तो यह स्पष्ट था कि टू आंसर इट, इसका उत्तर देने के लिए उसे पेपर इंक सद्भावना से कहीं अधिक जो है कुछ चीज़ों की ज़रूरत थी, ठीक। But he stick to his resolution, लेकिन वह जो है स्टिक मतलब अड़ा रहा, हिज रेजोल्यूशन मतलब अपने दृढ़ता पे, वह अपने दृढ़ता पे बना रहा। He asked for money from his employees, वह अपने एम्प्लॉयज मतलब कर्मचारियों से मनी यानी पैसे की मांग की, वह अपने कर्मचारियों से पैसा मांगा। He himself gave part of his salary, he himself वह स्वयं जो है गिव मीन्स दिया, पार्ट मीन्स हिस्सा, ऑफ हिज सैलरी अपने वेतन का कुछ हिस्सा वह स्वयं दिया। And several friends of his were obliged to give him give something for an act of charity. And several friends और कई मित्रों से, ऑफ हिज अपने कई मित्रों से, वर ऑब्लाइज्ड मतलब बाध्य किया, टू गिव समथिंग कुछ देने का, for an act of charity मतलब एक दान के काम से या एक दया के काम से, एक धर्म के काम से, ठीक है। फिर से देखिए, कहा लेकिन वह अपनी दृढ़ता पे अड़ा रहा। He asked for money from his employees, उसने अपने कर्मचारियों से पैसे मांगे। He himself gave part of his salary, उसने स्वयं अपने सैलरी का कुछ हिस्सा दिया। And several friend of his were obliged, और अपने कई मित्रों से, अपने कई मित्रों से बाध्य किया मतलब उन्हें ऑब्लाइज किया, टू गिव समथिंग कुछ देने का, किसके लिए, चैरिटी के काम के लिए, मतलब एक धर्म या एक, ठीक है, धर्म के नाम पे या एक आस्था के नाम पे या ठीक है इस पे देने के लिए उसने कहा। क्लियर है, चलिए आगे बढ़ते हैं। It was impossible for him to gather together the hundred pesos, so he was able to send the farmer only a little more than half. देखिए इट वाज इम्पॉसिबल, यह क्या था, यह असंभव था, फॉर हिम मतलब उसके लिए, टुगेदर मतलब इकट्ठा करना, टुगेदर मीन्स एक साथ, द हंड्रेड पीसोज मतलब यह असंभव था उसके लिए एक साथ जो है सौ पीसोज को इकट्ठा करना उसके लिए क्या था, असंभव था। सो इसलिए he was able to send, able to send मतलब भेज सका, इसलिए वह भेज पाया द फार्मर यानी किसान को, ओनली ए लिटिल मतलब बहुत कम जो है, मोर देन हाफ यानी आधे से अधिक, इसलिए वह किसान को आधा से थोड़ा अधिक जो है भेज पाया, मतलब आधे पैसे से थोड़ा अधिक पैसा वह भेज पाया। Put the money in an envelope, put the money पैसे को रखा, इन एन इन्वेलोप मतलब लिफाफे में, एड्रेस्ड मतलब संबोधित किया, टू लेंचो मतलब पत्र को, पत्र में जो है पैसा रख दिया, पैसा रखने के बाद में जो एड्रेस पता लिखना था उसमें क्या लिखा, टू लेंचो, जैसे लेंचो ने लिखा था टू गॉड भगवान को, वैसे इसने लिखा to Lencho. And with it a letter containing a single word as a signature God.
और विथ इट उसके साथ में अ लेटर एक पत्र, उसके साथ में उस पैसे के साथ में एक पत्र लिखा डाला, कंटेनिंग जिसमें शामिल था ओनली अ सिंगल वर्ड, केवल एक शब्द लिखा गया था, एज ए सिग्नेचर मतलब भगवान हस्ताक्षर के रूप में गॉड। मतलब उस इन्वेलोप में पैसे डालने के बाद में उसने एक पत्र भी डाला, उस पत्र में केवल एक ही वर्ड शामिल था, एक ही वर्ड लिखा गया था, वह था गॉड एज ए सिग्नेचर, मतलब भगवान के हस्ताक्षर के रूप में वह गॉड वहाँ पे लिखा गया है। क्लियर, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए करा कि the following Sunday Lencho came a bit earlier than usual to ask if there was a letter for him. देखिए करा द फॉलोइंग संडे, अगले रविवार को लेंचो, लेंचो के मिस आया, अ बिट मतलब थोड़ा सा, अर्लियर मतलब पहले, देन मतलब से, यूजुअल मतलब हमेशा से, मतलब अगले रविवार को हमेशा से थोड़ा पहले लेंचो आया। टू आस्क मतलब मांगने के लिए, if there was a letter for him कि क्या उसके लिए कोई पत्र है। ठीक है, क्लियर है। मतलब हर रविवार को आता था, लेकिन इस रविवार को वह पहले से थोड़ा जल्दी पहुंचा। क्या करने के लिए, मांगने के लिए कि क्या उसके पास कोई पत्र है या कोई उसके लिए कोई पत्र है। क्लियर, आगे देखते हैं। It was the postman himself who handed the letter to him while the postmaster experiencing the contentment of a man who has performed a good deed looked on from his office. देखिए, इट वाज द पोस्टमैन, यह डाकिया था, हिमसेल्फ मतलब स्वयं, यह स्वयं पोस्टमैन यानी डाकिया था, हु हैंडेड जिसने सौंपा, द लेटर टू हिम पत्र, टू हिम मतलब उसको यानी लेंचो को, यह स्वयं डाकिया था जिसने उसको पत्र सौंपा। व्हाइल जबकि, तो व्हाइल मतलब दो, जब दो काम एक साथ होते हैं तो व्हाइल लगाया जाता है। ठीक है, एक काम हुआ कि पोस्टमैन जो है डाकिया, पोस्टमैन जो है लेंचो को पत्र सौंपा, और जबकि द पोस्टमास्टर मतलब पोस्टमास्टर एक्सपीरियंसिंग अनुभव कर रहा था, द कंटेनमेंट मतलब संतुष्टि का, ऑफ ए मैन मतलब एक व्यक्ति के, जबकि पोस्टमास्टर एक व्यक्ति के संतोष का अनुभव कर रहा था, हु हैज परफॉर्म जिसने किया था, अ गुड डीड एक अच्छा कार्य या एक नेक कार्य। मतलब पोस्टमास्टर, जबकि पोस्टमास्टर एक व्यक्ति के संतुष्टि का अनुभव कर रहा था क्योंकि उसने क्या किया था, जिसने एक अच्छा कार्य, एक नेक कार्य किया था, लुक्ड फ्रॉम हिज ऑफिस अपने ऑफिस से देख रहा था। ठीक है, मतलब पोस्टमास्टर जो है वह एक संतुष्टि का भाव व्यक्त कर रहा है, मतलब संतुष्टि के अकादमी के संतुष्टि का भाव व्यक्त कर रहा है, अनुभव कर रहा है। क्यों? क्योंकि इसने एक अच्छा, एक नेक काम किया था और वह अपने ऑफिस से देख रहा था। क्लियर है, चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए कहा कि Lencho showed not the slightest surprise on seeing the money, such was his confidence. देखिए कहा कि लेंचो शोड मतलब दिखाया, नॉट मीन्स नहीं, द स्लाइटेस्ट मतलब जरा सा, सरप्राइज मतलब आश्चर्य, ऑन सीइंग मतलब देख करके, द मनी यानी पैसा, पैसे को देख करके लेंचो ने जरा सा भी आश्चर्य नहीं दिखाया। सच वाज हिज कॉन्फिडेंस, ऐसा उसका विश्वास था, ठीक है। मतलब लेंचो ने पैसे को देख करके जरा सा भी आश्चर्य नहीं दिखाया, ऐसा क्या था, ऐसा उसका विश्वास था। मतलब इतना उसका विश्वास था कि भगवान पैसा भेजेंगे, और जब पैसा आ गया तो लेंचो को जरा सा भी आश्चर्य नहीं हुआ। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। बट ही बिकेम एंग्री, लेकिन ही बिकेम एंग्री, वह क्रोधित हो गया। When he counted the money, जब उसने पैसे को काउंट किया, जब उसने पैसा गिना तो वह गुस्सा हो गया। God could not have made a mistake nor could he have denied Lencho what he had requested. तो क्या कि गॉड यानी भगवान, कुड नॉट मीन्स नहीं, हैव मेड मतलब कर सकते हैं, मिस्टेक मतलब गलती, भगवान गलती नहीं कर सकते हैं, भगवान से गलती नहीं हो सकती है। नॉर न तो, could have, could he have न तो वह डिनाइड मना कर सकते हैं लेंचो को, मतलब भगवान से तो गलती नहीं हो सकती है और न तो वह लेंचो को मना कर सकते हैं। व्हाट ही हैड रिक्वेस्टेड, जो उसने अनुरोध किया है, मतलब जो लेंचो ने अनुरोध किया है उस अनुरोध को भगवान मना भी नहीं कर सकते हैं और न तो भगवान से गलती हो सकती है। ये कौन सोच रहा है, लेंचो, ठीक। इमीडिएटली मतलब तुरंत, Lencho went up to the window to ask for paper and ink. तुरंत लेंचो मतलब लेंचो वेंट मीन्स गया, अप टू द विंडो यानी खिड़की तक, टू आस्क फॉर मतलब मांगने के लिए, पेपर एंड इंक। लेंचो तुरंत जो है खिड़की पर पेपर और इंक मांगने के लिए गया। On the public writing table, तो पब्लिक राइटिंग टेबल मतलब जो है, अ, वहाँ पे एक टेबल बना होता है पोस्ट ऑफिस में, जहाँ पे लेखन होता है, लेखन का काम होता है, लिख करके पोस्ट को डाला जाता है, ठीक है। तो ये कहा कि पब्लिक राइटिंग लेखन पर या टेबल पर ही स्टार्टेड, उसने शुरू किया, टू राइट मतलब लिखना, ठीक है। With much wrinkling of his brow, ठीक है, विथ मच मतलब अधिक जो है, रिंकलिंग मतलब सिकन डालते हुए, हिज ब्रो अपने माथे पर, अपने माथे पर अधिक सिकन डालते हुए, कॉज्ड बाय द एफर्ट मतलब प्रयास के कारण, मतलब गुस्सा जो उसके अंदर है उस गुस्से के प्रयास के कारण उसके माथे पे क्या था, सिकन था, ठीक है। ही हैड टू मेक, उसे करना पड़ा, हिज टू एक्सप्रेस मतलब व्यक्त, हिज आइडिया अपने विचारों को। फिर से देखिए क्या कि पब्लिक राइटिंग टेबल पर ही उसने लिखना शुरू किया, ठीक। विथ मच मतलब अधिक, रिंकलिंग मतलब सिकन में, ऑफ हिज ब्रो अपने माथे के अधिक सिकन में, कॉज्ड बाय मतलब के कारण, द एफर्ट मतलब उस प्रयास के कारण, ही हैड टू मेक जिसे वह करना पड़ा, टू एक्सप्रेस बताने के लिए, हिज आइडिया अपने विचारों को, अपने विचारों को व्यक्त करने के लिए, के लिए किए गए प्रयास के कारण उसके माथे पे अधिक सिकन के साथ वह लिखना शुरू किया। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। व्हेन ही फिनिश्ड, जब उसने लिखना समाप्त कर लिया, he went to the window, तो वह खिड़की पे गया, टू बाई मतलब खरीदने के लिए, स्टैम्प मतलब एक टिकट। तो वह खिड़की पे गया क्या करने के लिए, एक टिकट खरीदने के लिए। विच ही लिक्ड, लिक्ड मतलब चाटा, चाटना, जिसको वह चाटा मतलब अपने जीभ, जीभ से चाटा, एंड देन अफिक्स्ड, और देन उसको अफिक्स्ड मतलब फिक्स कर दिया, चिपका दिया, ठीक है, मतलब चिपकाया द एनवेलोप यानी लिफाफे पर, विथ ए ब्लो मतलब प्रहार से, ऑफ हिज फिस्ट मतलब मुट्ठी के, मतलब उस टिकट को जो उसने अपने जीभ से चाटा, चाटने के बाद जो है एक ब्लो ऑफ हिज फिस्ट अपने मुट्ठी के प्रहार से लिफाफे पे अफिक्स्ड मतलब चिपका दिया, ठीक है, मतलब गुस्से में है तो वह जो है उस टिकट को अब जीभ कर, जीभ से लिख करके चाट करके मुट्ठी के प्रहार से उसने लिफाफे पे टिकट को चिपका दिया। The moment the letter fell into the mail box, the moment उसी क्षण जो है द लेटर यानी पत्र को फेल मतलब रखा इनटू द मेल बॉक्स, उसी क्षण जो है उसने लेटर को मेल बॉक्स में डाला। The postmaster went to open it, और जो पोस्ट मास्टर था वेंट मतलब गया, टू ओपन इट उसे खोलने के लिए, पत्र को खोलने के लिए। इट सेड उसने कहा, उस पत्र में लिखा गया था कि गॉड भगवान, ऑफ द मनी मतलब पैसे, दैट आई आस्क्ड फॉर जो मैंने मांगे थे, ओनली सेवेंटी पीसोज रीच्ड मी, केवल सत्तर पीसोज मेरे पास पहुँचे हैं। भगवान जो मैंने पैसे आपसे मांगे थे केवल सत्तर पीसोज मेरे पास पहुँचे हैं। Send me the rest, send me मुझे भेजिए, द रेस्ट बाकी का पैसा मुझे भेजिए। क्लियर। सिंस क्योंकि, आई नीड इट मुझे इसकी ज़रूरत है, वेरी मच बहुत अधिक, क्योंकि मुझे इसकी बहुत अधिक ज़रूरत है। But don't send it to me through the mail, but लेकिन डोंट सेंड मत भेजिएगा, इट मतलब इसको, टू मी मतलब मुझे, थ्रू द मेल यानी मेल से, लेकिन आप मुझे इसे मेल से मत भेजिएगा, बिकॉज क्योंकि द पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉइज मतलब पोस्ट ऑफिस के जो कर्मचारी हैं, are a bunch of crooks मतलब वह एक ठगों का समूह है, चोर बेईमान लोग हैं, लेंचो। क्लियर। देखिए क्या कि सेंड मी द रेस्ट मुझे बाकी का भेजिए, since I need it very much क्योंकि मुझे इसकी बहुत अधिक ज़रूरत है। But don't send it me through the mail लेकिन आप उसे मेल के द्वारा मुझे मत भेजिएगा, क्योंकि पोस्ट ऑफिस के जो कर्मचारी हैं वह बंच ऑफ क्रुक्स हैं, मतलब ठग और बेईमान लोग हैं, चोर और बेईमानों का झुंड है लेंचो। तो लेंचो ने देखिए उन्हें क्या बताया और मतलब पोस्ट मास्टर ने कैसा काम किया और लेंचो का कितना भगवान में विश्वास है। इस भगवान के विश्वास पे यहाँ दिखाया गया है कि उसके इस बिलीव में लेंचो ने क्या किया और पोस्ट मास्टर अपनी जगह पे सही है, लेंचो का विश्वास भी अपनी जगह पे सही है। आई होप कि आपको ये लेसन समझ में आ गया होगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपका एक चित्र दिखा दिया रहा है, यही है आपका लेंचो, ठीक है। लेंचो ये है किसान, ठीक है, ये अपने पत्र को कहाँ पे, यहाँ पे पहुँचा रहा है, ठीक है। तो ये आपका पोस्ट मास्टर है।
इस प्रकार से ये आपका जो लेसन है ये समाप्त हो गया। आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा। फिर भी कोई डाउट होगा तो आप कमेंट बॉक्स में करेंगे। आप बने रहिए हमारे साथ में, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यूपी बोर्ड के सारे सिलेबस को यहाँ अवश्य करेंगे। Thanks, thanks for watching.